महेंदर सिंग धौनी एक ऐसा नाम जो भारत के क्रिकेट को नहीं उडान दी। धौनी के बाद जहारखंड का एक और लाल करेगा राजे का नाम रोशन। राची का रहने वाला सुजित मुंडा ब्लाइंड टी 20 वर्ल्ड कप में खेरने के लिए हुआ रवाना। मुख्य मंत्री करेंगी गरीब खिलाडी को सहीओ। जिस तरह धौनी ने अपने कठोर परिश्रम से राजे देश का नाम रोशन किया ठीक उसी परकार से गरीब मुझ गया कि उसे भारत की वर्ष से ब्लाइंड टी 20 वर्ल्ड कप खेलने का मौका मिला। सुजित मुंडा ने बिना देखे एक मैच में 150 से भी अधिकरन बना चुके हैं। सुजित मुंडा ब्लाइंड टी 20 में गुम्रा से कम नहीं है। जारखंडी बेटा को ढोल मांदर और बासुरी बजा कर बस्ती वालों ने वर्ल्ड कप खेलने के लिए रवाना किया। आपको बता दे मंगलवार की सुबह ही उनको कैंप में सामिल होने के लिए जाना था। विमान सुबह साथ बजकर पचपर मिनट बजे उड़ान भर कर साढ़े दस बजे के करीब बैंग एयरपोर्ट के अंदर गये तो उन्हीं एयरपोर्ट आधिकारियों ने इस बात की सुचना दी कि उनका फ्लाइट छूट चुका है। इसके बाद इसकी जानकारी मिलने के बाद खेलकुद एवं यूगा कारे निर्देसाले द्वारा ततकाल टिकट कराए गया। इसके बा इस कैम्प में सामिल होने के लिए बैंगलोरू के लिए रवाना किया गया। राची की संक्री गलियों से निकल कर सुचित मुंडा अब 20 में देश का प्रतिनेधितों करेंगे। उन्हेत रहीन होने के बाद जूद ओकर दिखाया जो काबिले तारीफ है। यह मैच अगले म इनके सारे टीम के लिए मैं दुआ करूंगी कि वो सफल हो और अपना धारखन और देश का नाम रोशन करें। जी खुशी क्या से हुई है। जो हमारे बस्ती के लोग हैं, हमारे साथ सारे लोग सपोर्ट कर रहे हैं, हमें बहुत खुशी हो रही है क्योंकि हमारे आगे पी कि हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं और हमें सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमें बहुत खुशी हो रही है।